Good morning students. Removal of to के बारे में मैं आप लोगों को जो डिस्कशन पहले दिया हूँ उस पर मैं आज केवल थोड़ा सा प्रैक्टिस करा देना चाहता हूँ, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा बोर्ड पर काइंडली ध्यान देंगे। Revision of previous lesson removal of to. जैसा कि मैं पहले आप लोगों को बताया था कि यह जो है Transformation Of Sentence के अंतर्गत आता है, और मैं पहले भी बता दिया हूँ कि Transformation Of Sentence का मीनिंग होता है कि किसी भी सेंटेंस के केवल फॉर्म में, फॉर्म को हम चेंज करते हैं, किंतु उसके मीनिंग में कोई फ़र्क नहीं होता है, उसके मीनिंग में कोई डिफरेंस नहीं पड़ता है। तो देखिए, he is too weak to play, वह इतना कमज़ोर है कि खेल नहीं सकता। मतलब इसमें क्या होता है कि निगेटिव सेंस का भाव छिपा रहता है। तो ठीक है, तो इस सेंटेंस को हम टू को हटाते हुए ऐसे रूप में लिखेंगे ताकि जो पहले वाला मीनिंग है वह मीनिंग ज्यों का त्यों रह जाए। तो देखिए, ही इज़ टू वीक, तो पहले सर्वप्रथम जब इसे ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे इस टू को हटा देंगे, टू की जगह पर हम सो कर देंगे, ठीक है। तो इसका हुआ ही इज़ सो वीक, ठीक है। इस टू को हमने सो कर दिया और वीक जो एडजेक्टिव है वो ज्यों का त्यों यहाँ पर आ गया, तो हो गया ही इज़ सो वीक। अब है यहाँ पर टू प्ले, ये टू प्ले जो है यहाँ पर इन्फिनेटिव है। आपको पहले बताया जा चुका है कि जिस वर्ब के पहले कोई, जिस वर्ब के पहले टू लग जाता है वो इन्फिनेटिव हो जाता है। तो ये टू प्ले जो है इन्फिनेटिव है। अब जहाँ पर इस प्रकार का सेंटेंस का कंस्ट्रक्शन है तो वहाँ पर क्या करेंगे हम, यहाँ से टू प्ले के बाद जो हम सेंटेंस यहाँ पर लिखेंगे वो डॉट that से शुरू होगा। तो हो जाएगा दैट, दैट, और इसके बाद में ये ही जो है यहाँ पर आ जाएगा दैट ही, और ये जो वर्ब जो प्ले है, प्ले निगेटिव हो जाएगा, यानी इसके पहले हम कैन not लगा देंगे, कैन नॉट प्ले। यही सिस्टम सब में चलेगा। तो देखिए, he is so weak that he can not play, इसका मीनिंग था he is, he is too weak to play, too weak तो मतलब वह इतना कमज़ोर था, कमज़ोर है कि खेल नहीं सकता। इसका भी मीनिंग देखिए, he is so weak that he can not play, वह इतना कमज़ोर है कि खेल नहीं सकता। दोनों का मीनिंग सेम हो रहा है, केवल सेंटेंस का जो रूप है उसमें परिवर्तन हो गया है। और देखिए इसको देखिए, she is too fat to dance, वह इतनी मोटी है कि नाच नहीं सकती। तो इसका भी वही होगा, इस टू को हम शो कर देंगे, she is so fat that she can not dance. ठीक है। He was too late to hear the first speech, he was too late to hear the first speech. इसे, इसका हिंदी मीनिंग क्या होता है कि वह, वह इतना देर से पहुंचा कि वह पहला स्पीच, पहला भाषण नहीं सुन सकता, सुन सका। तो इसका मतलब है, देखिए ये आपको पास्ट टेंस में है, तो ये जब पास्ट टेंस में है तो इसका देखिए क्या होता है, ही वॉच, ये टू को हम शो कर देंगे, शो, और लेट जो एडजेक्टिव है वो आ जाएगा, तो ही वाज सो लेट। अब यहाँ पर है to hear the first, to hear the first speech, वह इतना देर से पहुँचा कि वह पहला भाषण नहीं सु-, सुन सका। तो he was so late that he could not, could not hear the first speech. ठीक है। अच्छा, इसे देखिए, I was too weak to play, मैं इतना कमज़ोर था कि खेल नहीं सका। तो इसका भी that clause होगा इसमें भी, तो उसका हो जाएगा I was, इस टू को शो कर देंगे और वीक जो एडजेक्टिव है वो ज्यों का त्यों यहाँ पर आएगा, तो हो गया I was so weak, मैं इतना कमज़ोर था, to play that I could not play, that I could not play. ठीक है। अब इसको देखिए, he is too weak, he is too weak. अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर टू जो है एडवर्ब, टू एडवर्ब है और यहाँ पर वीक जो है आपका एडजेक्टिव है। He is too weak, थोड़ा यहाँ पर गौर कीजिएगा, ही इज़ टू वीक और इसके बाद में यहाँ जो टू प्ले जो इन्फिनिटिव कंस्ट्रक्शन है इसमें नहीं है। ध्यान दीजिए, he is too weak to play, he is too weak तो है लेकिन टू प्ले इसके बाद में कोई इन्फिनिटिव नहीं है। तो इस तरह का सेंटेंस में क्या होता है कि हम ये जो वीक है, वीक जो एडजेक्टिव है, इसको हम कंपैरेटिव डिग्री में लिखेंगे, तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर इसमें that clause नहीं होगा, ठीक है। तो ही इज़ टू वीक <coughs> तो होगा इसका ही इज वीकर। यहाँ पर ध्यान दीजिए यहाँ पर कि ही इज़ टू वीक के बाद में इन्फिनिटिव कंस्ट्रक्शन नहीं है, ठीक है, केवल ही इज़ टू वीक है, केवल टू है और एडजेक्टिव है। और इसके बाद में जैसे इसमें टू प्ले है या यहाँ पर टू डांस है, है ना, या टू here है या टू प्ले है, यहाँ पर इन्फिनिटिव कंस्ट्रक्शन, माने कहने का मतलब है कि एडजेक्टिव के बाद में कोई भी इन्फिनिटिव कंस्ट्रक्शन नहीं है। तो इसमें दैट जो क्लॉज लगता था इसमें that clause नहीं लगेगा, ठीक है। तो क्या हुआ, ही इज़ टू, तो ही इज़ यहाँ पर, यहाँ पर लिखेंगे ये वीक जो है, वीक का कंपैरेटिव डिग्री हो जाएगा ही इज़ वीकर। अब इसके बाद में क्या करेंगे, इसमें then लगेगा, then, then it is, then it is proper, ठीक है। He is weaker than it is proper, मतलब वह उचित से अधिक कमज़ोर है, ठीक है। अब आगे देखिए, ही रैन टू स्लोली, ध्यान दीजिए यहाँ पर ही रैन, ठीक ऐसा ही ये भी सेंटेंस है कि टू जो एडवर्ब है उसके बाद जो स्लोली है उसके बाद में टू प्ले या टू डांस बोल के यहाँ पर कोई इन्फिनेटिव कंस्ट्रक्शन नहीं है, तो इसका भी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए स्लोली जो यहाँ पर एडवर्ब है, स्लोली जो आपका वर्ब है, ठीक है, तो ही रैन टू स्लोली, तो इसका बनाएंगे आप ही रैन। अब यहाँ पर जो है इसके पहले हम इसको कर देंगे he ran more slowly than it was proper, ran more slowly than it was proper. ठीक है। अच्छा, इसे देखिए, आई वाज टू अटेंटिव, ध्यान दिए यहाँ पर आई वाज टू अटेंटिव, इसका मीनिंग क्या होता है कि मैं, मैं आवश्यकता से अधिक, अटेंटिव माने क्या होता है, सावधान था। आई वाज टू अटेंटिव यानी सचेत था, सावधान था, मतलब जितना मुझे सावधान होना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा मैं सावधान था या सचेत था। तो देखिए इसको हम दोनों बना सकते हैं, इसको हम कर सकते हैं कि आई वाज ओवर, इस टू को हम ओवर कर देंगे, आई वाज ओवर अटेंटिव। या ये भी हो सकता है कि I was more attentive than it was या then I should be. ठीक है, इसका दोनों हो सकता, दोनों ढंग से हो सकता है इसका कि आई वाज टू अटेंटिव का मीनिंग हो सकता है यहाँ पर, इसको जब हम ट्रांसफॉर्मेशन कर सक-, करेंगे तो हम लिख सकते हैं आई वाज इस टू को ओवर कर देंगे, आई वाज ओवर अटेंटिव। या ये भी कर सकते हैं कि I was, I was more attentive than it was proper. ठीक है, दोनों कर सकते हैं। तो इसको हम कर देते हैं आई वाज ओवर अटेंटिव। ठीक है, और यहाँ देखिए he is being too kind, he is being too kind, इसको आप कर सकते हैं जैसे ही इज बीइंग, अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर यदि इस तरह का सेंटेंस होता है तो ये टू को जो है, ये टू जो यहाँ पर जो है उसको हम एक्सट्रीमली कर सकते हैं, extreme. He is being too kind, इसका मीन, इसका मीनिंग क्या होता है कि वह आवश्यकता से अधिक दयालु है, माने जितना दयालु होना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा वो दयालु है। इसलिए he is too being kind को जब हम ट्रांसफॉर्म करेंगे तो इस टू को, इस टू को he is being, he is being, तो इस टू को क्या करेंगे हम एक्सट्रीमली, एक्सट्रीमली और एक काइंड जो है ज्यों का त्यों लिख देंगे, इस टू को एक्सट्रीमली कर देंगे, एक्सट्रीमली काइंड।
ठीक है, तो he is being extremely kind, दोनों का मीनिंग एक ही हो रहा है। He is being too kind मतलब वो आवश्यकता से, मतलब जितना दयालु होना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा दयालु है। इसका भी मीनिंग सेम हो रहा है, he is being extremely kind मतलब वह आवश्यकता से अधिक दयालु है। ठीक है, तो देखिए माने आज मैं आप लोगों को रिमूवल ऑफ टू जो का प्रैक्टिस है, जो एक्सरसाइज है, अभ्यास है, मैं आप लोगों को करा चुका। और मैं रिमूवल ऑफ टू का जो चैप्टर है आज मैं यहीं पर समाप्त करूँगा। अब अगले क्लास से ट्रांसफॉर्म, Transformation Of Sentence यानी आपको, अ, नरेशन यानी डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट स्पीच मैं आप लोगों को कल से चेष्टा करूँगा पढ़ाने का। तब तक के लिए धन्यवाद।